Hi friends, welcome back to my YouTube channel SHAKTI PHARMA. दोस्तों आज हम डिस्कस करेंगे CRPF ASI PHARMACIST का NONTECHNICAL PART 3, जिसके अंदर हम Numerical Aptitude के MCQ 21 to 25 discuss करेंगे। दोस्तों ये हमने जो पांच MCQ सेलेक्ट किए हैं ये बार-बार प्रीवियस ईयर फार्मासिस्ट में पूछे गए हैं। और दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। चलिए अब हम डिस्कस करते हैं Numerical Aptitude के टॉप 5 MCQ। Question number 21 देखते हैं दोस्तों। क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ेंगे। 16 के वर्गमूल तथा 4 के वर्ग का गुणनफल ज्ञात कीजिए। तो हमें 16 के वर्गमूल तथा 4 के वर्ग का गुणनफल ज्ञात करना है। दोस्तों इस तरीका के क्वेश्चन एग्जाम्स में बार-बार पूछे जाते हैं। तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग 16 के वर्गमूल, तो 16 का वर्गमूल यानी अंडर रूट के अंदर 16, फिर आगे पढ़ेंगे 4 के वर्ग का गुणनफल गुणा 4 के वर्ग का गुणनफल, तो रूट सोलह का मान 4 हो गया इंटू 4 का वर्ग 16, तो 16 चौक 64। तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है ये। तो हमारा ऑप्शन सी सही हो गया यानी 64। दोस्तों इस तरह के क्वेश्चन बार-बार एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। तो हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन सी। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 22, सलोनी 450 मीटर की दूरी को कितने समय में तय कर सकती है यदि वह 20 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चलती है। दोस्तों क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना है और क्वेश्चन लंबा देख के हमें डरना नहीं है। तो एक बार ध्यान देंगे हम, सलोनी 450 मीटर की दूरी को कितने समय में तय करती है, यानी हमें समय निकालना है यदि वह 20 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चलती है। तो हमें चाल भी दी है और दूरी भी दी है। और दोस्तों हमें फॉर्मूला तो याद ही होगा, चाल बराबर दूरी बटे समय। लेकिन दोस्तों एक चीज़ यहाँ पे ध्यान देने वाली है, जो दूरी है हमारी ये 450 मीटर में दी है और जबकि चाल हमारी 20 किलोमीटर प्रति घंटा है। तो हमें ध्यान ये देना है कि 20 किलोमीटर प्रति घंटा को हमें मीटर प्रति सेकंड में कन्वर्ट करना है। तो दोस्तों दो पॉइंट आपको यहाँ पर याद रखने हैं। 20 किलोमीटर प्रति घंटा यानी किलोमीटर प्रति घंटा को मीटर प्रति सेकंड में कन्वर्ट करने के लिए हम पाँच बटे अठारह से गुणा करते हैं।
ठीक है। और इसका उल्टा, अगर मीटर प्रति सेकंड को किलोमीटर प्रति घंटा में कन्वर्ट करना हो तो अठारह बटे पाँच से गुणा करते हैं, ये आप ध्यान रखना। तो ये दे रखा है किलोमीटर प्रति घंटा, तो इसको हम मीटर प्रति सेकंड में कन्वर्ट करेंगे तो पाँच बटे अट्ठारह से गुणा करेंगे। ओके, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है हमारे लिए। चलिए अब हम क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो हमें हमारा फॉर्मूला तो आपको याद ही होगा, चाल बराबर दूरी बटे समय। तो हमें समय निकालना है, तो समय इक्वल टू हो जाएगा हमारा, समय इक्वल टू हो जाएगा दूरी बटे चाल। तो दूरी हमारी कितनी है, 450 मीटर, 450 हमारी दूरी हो गई। और चाल कितनी है हमारी, 20 किलोमीटर, 20 किलोमीटर। लेकिन हमें 20 किलोमीटर को कन्वर्ट करना है मीटर प्रति सेकंड में, तो इंटू अभी हमने बताया था पाँच बटे अठारह करना पड़ेगा, ठीक है, पाँच बटे अठारह कर दिया, ठीक है। अब हम इसको सॉल्व कर लेते हैं। ये अट्ठारह हम यहाँ से यहाँ काट के ऊपर जाएगा तो ये इधर गुणा में आ जाएगा, ये तो आपको पता ही होगा। अब हम सॉल्व करते हैं, एक जीरो से एक जीरो काट देते हैं, ठीक, और ये पाँच नेम पैंतालीस कर देते हैं इसको, पाँच नेम पैंतालीस, और ये इधर हो जाएगा दो नेम अट्ठारह, दो नेम अट्ठारह। तो इधर हमारा कितना बचा, nine into nine, nine into nine कितना हो गया, एट्टी वन। तो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। चलिए देखते हैं ऑप्शन डी कहाँ पर है। तो हमारा करेक्ट आंसर हो गया ऑप्शन डी। ठीक है दोस्तों, आई होप that आपको क्लियर हो गया होगा। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। चार क्रमागत संख्याओं का योग एक सौ चौवन है, चारों संख्याओं में सबसे बड़ी संख्या कौन सी है? तो दोस्तों क्वेश्चन ध्यान से देखेंगे, चार क्रमागत संख्याओं का योग एक सौ चौवन है, तो चारों संख्याओं में सबसे बड़ी संख्या हमें बतानी है। क्रमागत संख्याएं आप जानते ही हैं जो क्रम से हों, जैसे वन टू थ्री फोर। तो अब यहाँ पर हमको मानना पड़ेगा, तो मान लेते हैं कि पहली संख्या हमारी क्या है, एक्स है, ठीक। अब चारों संख्या का योग क्या एक सौ चौवन बताया गया है, ठीक है। तो पहली संख्या हमने एक्स मान ली, फिर प्लस दूसरी संख्या हम मानेंगे एक्स प्लस वन, और प्लस तीसरी संख्या मानेंगे हम एक्स प्लस टू, और चौथी संख्या हम मानेंगे एक्स प्लस थ्री, ठीक है, क्योंकि हमारा दोस्तों ये कहा गया है साफ साफ चार क्रमागत संख्याओं का योग एक सौ चौवन है। तो पहली संख्या x, दूसरी संख्या x प्लस वन, तीसरी संख्या x प्लस टू और चौथी संख्या हो गई x प्लस थ्री। तो इसका योग कितना है एक सौ चौवन। तो इसका योग बताया गया है एक सौ चौवन। ओके, एक सौ चौवन। अब देख लेते हैं, अब हम देखते हैं x को जोड़ लेंगे आपस में, एक दो तीन और चार, तो टोटल चार एक्स हो गए। तो यहाँ पे हमारी समीकरण हो जाएगी फोर एक्स प्लस अंकों काउंट कर लेते हैं, एक, एक और दो तीन और तीन छः, तो प्लस हो प्लस सिक्स होगा, four x plus six equal to एक सौ चौवन। तो अगर हम फोर एक्स और सिक्स को उधर ले जाएं, यानी एक सौ चौवन माइनस छः कर दें, तो ये बचेगा वन फोर्टी एट, ठीक, one forty eight, one forty eight बचा हमारा। अब x की वैल्यू यहाँ से निकाल लेंगे तो x इक्वल टू हो जाएगा एक सौ अड़तालीस अपॉन फोर। तो x इक्वल टू हो गया हमारा एक सौ अड़तालीस बाई फोर। अब चार से इसको काटेंगे हम, तो चार तिया बारह, चार तिया बारह बचा दो, चार सत्ते अट्ठाईस, तो ये हमारा हो जाएगा चार तिया बारह और चार सत्ते अट्ठाईस, सैंतीस। अब दोस्तों हमने ध्यान दिया होगा कि हमारी सबसे बड़ी संख्या, तो सबसे बड़ी संख्या चौ हमारी चौथी थी। चौथी संख्या क्या थी? चौथी संख्या थी हमारी x plus three, x plus three थी ना, तो x का मान हमारा सैंतीस है, तो हमारी सबसे बड़ी संख्या थी x plus three, x plus three और x का मान है हमारा थर्टी सेवन, तो यानी थर्टी सेवन प्लस थ्री कितना हो गया फोर्टी। तो हमारी सबसे बड़ी संख्या निकल के आ गई फोर्टी। तो देखिए दोस्तों फोर्टी कौन सा ऑप्शन है, तो ऑप्शन बी, तो हमारा ऑप्शन बी करेक्ट आंसर है, option B. I hope that दोस्तों आपको समझ में आ गया होगा। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर। सारथी ने एक बैंक में रुपए तीन हज़ार एक सौ पच्चीस जमा किए, जिस पर बैंक द्वारा आठ परसेंट साधारण ब्याज वार्षिक दे था। यदि सारथी ने धन पाँच साल के लिए बैंक में रखा तो वह कितना ब्याज अर्जित करेगा? क्वेश्चन लंबा है, लेकिन इसे देख के कुछ लोग छोड़ देते हैं, लेकिन बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, एक बार ध्यान से पढ़िए।
सारथी ने एक बैंक में कितने रुपए जमा किए? तीन हज़ार एक सौ पच्चीस। अब ध्यान देने वाली बात यह है क्योंकि इसमें हर साल आठ परसेंट साधारण वार्षिक ब्याज मिल रहा है, ठीक है। साधारण, साधारण का मतलब ये हर साल सेम ब्याज मिलेगा, ठीक है। और लेकिन चक्रवृद्धि ब्याज में ब्याज के ऊपर भी ब्याज मिलता है। तो हम इसको दो टाइप से सॉल्व कर सकते हैं। एक तो तीन हज़ार एक सौ पच्चीस रुपये का आठ परसेंट निकाल करके जो भी आएगा उसको पाँच से गुणा कर देंगे, लेकिन हम डायरेक्टली इसको आठ परसेंट मिल रहा है हमें एक साल के लिए, तो पाँच साल के लिए कितना होगा? चालीस। तो डायरेक्टली हम तीन हज़ार एक सौ पच्चीस का चालीस परसेंट निकाल लेंगे क्योंकि सेम ही आना है। चलिए अब देखते हैं, ये है हमारा तीन हज़ार एक सौ पच्चीस का हम चालीस परसेंट निकालेंगे into forty percent. Forty percent percent कैसे निकालते हैं हम बताइए। तीन हज़ार एक सौ पच्चीस गुणा चालीस परसेंट निकालना है तो चालीस बटे सौ कर देंगे। अब इसको सॉल्व कर लेते हैं, एक जीरो से एक जीरो कैंसिल, अब यहाँ पे इसको पाँच से काट देते हैं, पाँच दूनी दस और ये जाएगा पाँच छः पैंतीस, पाँच दूनी दस और पचम पच्चीस, ये छः सौ पच्चीस बार में जाएगा। फिर ये दो से दो दूनी चार, तो कितना बचा हमारा छः सौ पच्चीस इंटू टू, तो हमारा बचा six twenty five into two is equal to हो जाएगा बारह सौ पचास, ठीक, बारह सौ पचास। तो हमारा करेक्ट आंसर कौन सा होगा? ऑप्शन बी। तो हमारा ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो गया, ठीक, क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव। एक आयताकार पार्क पैंतालीस मीटर लंबा तथा तीस मीटर चौड़ा है। पार्क के बाहर चारों ओर टू पॉइंट फाइव मीटर चौड़ा एक रास्ता बना है। रास्ते का क्षेत्रफल बताना है हमें। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, लेकिन ध्यान से देखना पड़ेगा हमें। सबसे पहले हम देखेंगे एक आयताकार पार्क, तो आयत तो आप जानते ही हैं, आयत का मतलब होता है लंबाई चौड़ाई बराबर होती है, ठीक है। चलिए सबसे पहले हम एक आयत बनाते हैं। ये हमने एक आयत ड्रा किया, ये हमारा आयत, ये हमारा आयत है। तो एक आयताकार पार्क है ये, इसकी कितना लंबा है? पैंतालीस मीटर लंबा है। तो ये है हमारा पैंतालीस मीटर, तो इसकी लंबाई हो गई, ये हम अंदर लिख लेते हैं इसके, पैंतालीस मीटर लंबा है।
ठीक है, थोड़ा छोटा बन गया, पैंतालीस मीटर ये लंबा है, ठीक, ये फोर है, पैंतालीस मीटर लंबाई है इसकी, और चौड़ा कितना है, तीस मीटर, तीस मीटर इसकी चौड़ाई है। ठीक, फिर आगे बढ़ते हैं। पार्क के बाहर चारों ओर 2.5 मीटर चौड़ा एक रास्ता बना है, तो इसके चारों ओर ये रास्ता है, ये 2.5 मीटर ही है चारों तरफ। ठीक, यानी ये वाली दूरी 2.5 और ये भी 2.5, यानी सब तरफ ये 2.5 है। ठीक, अब ध्यान ये देंगे, अब इसमें हमें दो आयत नज़र आ रहे हैं, पहला ये बड़ा वाला और दूसरा छोटा वाला, लेकिन हमें ये रास्ते का क्षेत्रफल बताना है। ठीक है, तो अब हम ये वाली दूरी निकाल लेंगे, हमें ये वाली दूरी निकालनी है अब, यानी ये वाली दूरी निकालेंगे हम, तो ये कितनी होगी, देखिए पैंतालीस तो पहले ही थी ये, और प्लस टू पॉइंट फाइव इधर और टू पॉइंट फाइव ये और टू पॉइंट फाइव ये, अब इन दोनों को जोड़ लें, two point five two point five, तो ये हो जाएगा फाइव, फाइव हो जाएगा ना, तो ये फोर्टी फाइव तो है ही, प्लस पाँच और जुड़ जाएगा तो ये हो जाएगी हमारी पचास। अब इसकी चौड़ाई भी पहले थर्टी तो है ही, plus two point five two point five दोनों और जोड़ लिया तो ये हो जाएगी हमारी थर्टी फाइव चौड़ाई। ठीक है, ध्यान से देख लीजिए चित्र, यानी अब बड़े वाले जो आयत का है इसका क्षेत्रफल हम निकालेंगे, तो आयत का क्षेत्रफल आपको पता ही होगा, लंबाई गुणा चौड़ाई। लंबाई कितनी है हमारी पचास और चौड़ाई कितनी है पैंतीस, तो बड़े वाले आयत का निकल जाएगा लंबाई गुणा चौड़ाई, यानी पचास गुणा पैंतीस। छोटे वाले का निकालेंगे तो छोटे वाले का निकल आएगा पैंतालीस, इसकी लंबाई है और चौड़ाई तीस है। चलिए अब देखते हैं, और ये वाला क्षेत्रफल हमें निकालना है, तो ये वाला क्षेत्रफल निकालने के लिए हमें बड़े वाले आयत में से छोटा वाला आयत का क्षेत्रफल घटा लें तो निकल आएगा सिंपली। चलिए नेक्स्ट पेज पे देखते हैं। हाँ, तो बड़े वाले आयत का क्षेत्रफल होगा हमारा, यानी लंबाई थी हमारी पचास और चौड़ाई थी हमारी थर्टी फाइव, अब इनकी आपस में गुणा कर लेते हैं तो ये हो जाएगा पच्चीस पच्चीस, पाँच दिया पंद्रह और दो सत्रह, यानी सत्रह सौ पचास। और छोटे वाले आयत का क्षेत्रफल हो जाएगा हमारा, लंबाई थी उसकी पैंतालीस और चौड़ाई थी हमारी तीस मीटर, तो इसका हो जाएगा तीन पंजे पंद्रह, तीन चौक बारह और एक तेरह, यानी तेरह सौ पचास। समझ गए आप? यानी बड़े वाले आयत का क्षेत्रफल हो गया हमारा सत्रह सौ पचास और छोटे वाले आयत का क्षेत्रफल हो गया तेरह सौ पचास। अगर बड़े वाले में से छोटे वाले आयत का क्षेत्रफल घटा दें तो हमारे रास्ते का क्षेत्रफल निकल आएगा। तो हमारे रास्ते का क्षेत्रफल हो जाएगा सत्रह सौ पचास माइनस तेरह सौ पचास इज इक्वल टू कितना हो गया, तो सत्रह सौ पचास में से और तेरह सौ पचास गए तो हमारा बचेगा चार सौ, चार सौ मीटर स्क्वायर। तो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी चार सौ मीटर स्क्वायर।